नमस्कार, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS। देश और प्रदेश की खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला।
खबर KAUSHAMBI से है, जहां KAUSHAMBI जिले में आम की पत्ती तोड़ने के विवाद में एक युवक को इतना पीटा गया कि उसकी इलाज के दौरान मौत हो गई। मृतक युवक ने प्रयागराज के एसआरएन हॉस्पिटल में आखिरी सांसें ली। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं शव के घर पहुंचने पर परिजनों में कोहराम मच गया है। पूरा मामला आपको बता दें, करारी थाना क्षेत्र के फरीदपुर सांवरों के रहने वाले 26 वर्षीय राजेंद्र, जो कि 16 जनवरी को अपने खेत की तरफ था, इसी बीच गांव के ही शिवकुमार व कैलेंडर आम की बाग में पहुंचे और राजेंद्र की बाग से पत्तियां तोड़ने लगे। इसमें इसने इसका विरोध किया तो हमलावरों ने उसकी जमकर पिटाई कर दी, जिससे राजेंद्र लहूलुहान होकर बाग में बेहोशी की हालत में पड़ा रहा। इसका जानकारी जब परिवार के लोगों को हुई तो वह घटना स्थल पर पहुंचे और राजेंद्र को 108 एम्बुलेंस से जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां पर डॉक्टरों ने हालत गंभीर देखने हुए देखते हुए राजेंद्र को प्रयागराज के एसआरएन अस्पताल रेफर कर दिया। एसआरएन में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई, जिसके बाद पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर कानूनी औपचारिकताएं पूरी की। करारी पुलिस को इसकी जानकारी हुई तो मुकदमे को हत्या में तरमीम करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। वहीं दूसरे आरोपी की तलाश पुलिस कर रही है। जवान बेटे का शव घर पहुंचा तो परिवार वालों में भी कोहराम मच गया। वहीं आपको बता दें कि सीओ मंझनपुर योगेंद्र कृष्ण नारायण ने बताया कि थाना करारी अंतर्गत फरीदपुर समरो गांव में आम के डाली को तोड़ने को लेकर हुए विवाद में सरोज राजेंद्र सरोज नामक व्यक्ति घायल हो गया था, जिसके संबंध में थाना करारी पर मुकदमा पंजीकृत किया गया था। धारा 308 आईपीसी में प्रयागराज में स्वरूप रानी मेडिकल कॉलेज इलाज के दौरान सरोज राजेंद्र सरोज की मृत्यु हो गई। उक्त अभियोग समुचित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर आरोपियों में से एक आरोपी शिव कुमार सरोज की गिरफ्तारी कर ली गई है और दूसरे अभियुक्त रामकलिंदर की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीमें दबिश दे रही हैं। जल्द ही उसको भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा।